दोस्तों Greaves कार्टन ने Electric Vehicles के लिए Greaves Electric Mobility के नाम से एक सब ब्रांड लॉन्च कर चुका है और इस सब ब्रांड के अंदर पहले Electric Three wheelers को दो दिन पहले ही लॉन्च कर चुके हैं, तो उसी के बारे में सब कुछ जानेंगे। जानने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार आते तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए जानते हैं Greaves Mobility की तरफ से आने वाली पहली electric cargo auto rickshaw Greaves Eltra के स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों सबसे पहले शुरुआत करते हैं Greaves Electric Mobility की तरफ से आने वाली पहली इलेक्ट्रिक कार्गो Auto Rickshaw के बेसिक स्पेसिफिकेशन से। कंपनी ने इन इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं को एल फाइव कैटेगरी के अंदर ही लॉन्च कर चुका है और इस Electric Auto Rickshaw का मॉडल नेम Greaves Eltra के नाम से अनाउंस कर चुका है। और Greaves Eltra जो है वो तीन वेरिएंट में आ रहा है, एक पिकअप वैन और एक डिलीवरी वैन, एक फ्लैट बेड के साथ। और इसके अलावा ये तीनों Electric Auto Rickshaw के अंदर चार कलर ऑफर किए जा रहे हैं, लूनार व्हाइट, एक्वा ब्लू और मार्शियन ऑरेंज, और चौथा जो है वो नियॉन ग्रीन कलर है। ये चारों कलर ऑफर किए जा रहे हैं कंपनी की तरफ से, काफी अच्छे कलर्स दिए गए हैं। इसके अलावा अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की अगर बात की जाए तो मेटल से बनी हुई बॉडी और कंटेनर भी मेटल से बना हुआ ही मिल रहा है। अगर हम लोडिंग ट्रे और कंटेनर की साइज की अगर बात की जाए तो पिकअप वैन के अंदर हमें लेंथ जो है वो 5.4 फीट का मिल रहा है और विड्थ 4.7 फीट का मिल रहा है और हाइट जो है वो 0.98 यानी लगभग एक फीट का हाइट मिल रहा है पिकअप वैन के अंदर। अगर हम डिलीवरी वैन की कंटेनर साइज की अगर बात की जाए तो लेंथ 6 फीट का मिल रहा है और विड्थ 4.8 फीट का मिल रहा है और हाइट लगभग 5 फीट का दिया गया है। इसके अलावा अगर ये क्यूबिक फीट के अंदर बात की जाए तो 140 क्यूबिक फीट का कंटेनर मिल रहा है और कंपनी के तरफ से 170 क्यूबिक फीट का कंटेनर भी ऑप्शनल दिया जा रहा है। आपका बिजनेस रिक्वायरमेंट होगा तो ये फ्लैट बेड जो Auto Rickshaw है उसके ऊपर एक्सटर्नली फिट करके भी दे सकते हैं। और इसके अलावा जो फ्लैट बेड Auto Rickshaw है उसके अंदर वो सिक्स फीट का बेस दे रहे हैं और उस बेस के ऊपर आपके बिजनेस रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कुछ भी मॉडिफिकेशन या डिज़ाइन कंटेनर जो भी लगाना चाहते हैं तो उसके अंदर फिट करवा सकते हैं। और इस कंटेनर के अलावा इस Electric Auto Rickshaw के अंदर 2100 mm का व्हील बेस दिया जा रहा है और 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। और इसके साथ साथ इन Electric Auto Rickshaw के अंदर सस्पेंशन देखा जाए तो फ्रंट के अंदर हमें हेलिकल स्प्रिंग डम्पेनर के साथ मिल रहे हैं और रेड साइड जो है वो हमें रबर स्प्रिंग डम्पेनर के साथ दिए जा रहे हैं। और इन Electric Auto Rickshaw के अंदर वो चार पचास के दस इंच के टायर से दिए जा रहे हैं और ब्रेकिंग सिस्टम जो है वो ड्रम ब्रेक दिए जा रहे हैं जो कि हाइड्रोलिक ऑपरेटर होते हैं। हाइड्रोलिक के साथ आप प्रेस करेंगे तो तीनों ब्रेक एक ही साथ में ऑपरेट होते हैं। और इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw के अंदर सिंगल स्पीड ट्रांसमिशन दिए गए हैं जिससे आप इस Electric Auto Rickshaw को काफी अच्छा परफॉर्मेंस ले सकते हो। और इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw की स्पीड, ओडोमीटर और बैटरी परसेंटेज देखने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होता है वो 6.2 इंचेस का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। तो दोस्तों ये थे इस Electric Auto Rickshaw के बेसिक स्पेसिफिकेशन। तो अब बढ़ते हैं इस Electric Auto Rickshaw के मेन परफॉर्मेंस के तरफ। तो मेन परफॉर्मेंस के अंदर इन Electric Auto Rickshaw के पेलोड कैपेसिटी देखा जाए तो तीनों वेरिएंट के अंदर अलग अलग पेलोड कैपेसिटी दी है। शुरुआत करते हैं पिकअप वैन से, तो इसके अंदर 507 केजी का पेलोड कैपेसिटी मिलता है। अगर हम डिलीवरी वैन की अगर बात की जाए तो इसके अंदर हमें 439 केजी का पेलोड कैपेसिटी मिलता है। अगर हम फ्लैट बेड वाली Auto Rickshaw के अंदर देखा जाए तो 528 केजी का पेलोड कैपेसिटी मिलती है। यानी यहाँ पे कंटेनर का वेट भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाए तो पेलोड कैपेसिटी कम हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा पेलोड कैपेसिटी जो है वो फ्लैट बेड के अंदर मिलती है, क्योंकि यहाँ पे कंटेनर या कोई भी रैक नहीं लगा होता है तो उसका वेट यहाँ पे माइनस होके यहाँ पे पेलोड कैपेसिटी बढ़ जाती है। और इस पेलोड कैपेसिटी के साथ इस Electric Auto Rickshaw का टॉप स्पीड देखा जाए तो 49.5 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड बताई गई है कंपनी की तरफ से, लेकिन लगभग आप 50 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से इस Electric Auto Rickshaw को चला सकते हो। और इस स्पीड को देने के लिए इस Electric Auto Rickshaw को चलाने के लिए इसके अंदर पीएमएस की मोटर दी गई है और इस मोटर से हमें 9.5 किलोवाट की पीक पावर मिलती है और 49 एनएम का टॉर्क हमें इस मोटर से इस Electric Auto Rickshaw के अंदर मिलता है। और इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw की मैक्सिमम ग्रेडेबिलिटी जो है वो 12 डिग्री की बताई गई है। और इन सभी के अलावा इन इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं का रेंज की अगर बात की जाए तो कंपनी की तरफ से इस इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शाओं का ट्रू रेंज जो है वो 105 किलोमीटर का बताया गया है सिंगल चार्ज पे, यानी एक तरह से ये टिपिकल ड्राइविंग रेंज ही होगा जो कि आपको रियल टाइम में मिलने वाला रेंज ही है। और इस रेंज को देने के लिए और इस Electric Auto Rickshaw में लगी हुई मोटर को पावर देने वाली बैटरी की अगर बात की जाए तो इसके अंदर लिथियम आयन की 51.2 वोल्टेज की 10.8 किलोवाट आवर की बैटरी दी गई है। और इसको चार्ज करने के लिए 2 किलोवाट आवर का चार्जर दिया गया है, जिसको लगा कि आप पाँच से छह घंटे के अंदर आप फुल चार्ज कर सकते हो घर पे अगर लगाएंगे तो पाँच से छह घंटे के कंपनी की तरफ से बताया गया है। और इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw पे Greaves Electric Mobility की तरफ से मिलने वाली सपोर्ट यानी वारंटी की अगर बात की जाए तो तीन साल की स्टैंडर्ड वारंटी या 80,000 किलोमीटर पे वारंटी मिलने वाली है। इसके अलावा ये कंपनी की तरफ से दो साल एक्सटेंडेड करने का ऑप्शन भी दिया जा रहा है, जो कि आप तीन साल खत्म होते ही कुछ अमाउंट कंपनी की तरफ से बताया जाएगा, वो अमाउंट पे करेंगे तो दो साल और एक्सटेंड कर सकते हैं इस Electric Auto Rickshaw के ऊपर वारंटी को। और ओवरऑल इस Electric Auto Rickshaw की प्राइसिंग की अगर बात की जाए तो कंपनी की तरफ से शुरुआती जो प्राइस है वो थ्री लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड का बताया गया है, यानी लगभग थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड से इस Electric Auto Rickshaw की प्राइसिंग शुरू होती है। ये प्राइस जो है वो एक शोरूम प्राइस है, ऑन रोड प्राइस जो है वो और बढ़ने वाला है, यानी आपको बीस तीस हजार का डिफरेंस पकड़ के चलिए वो आपको ऐड होगा। लेकिन आपके पास इतना अमाउंट नहीं है और ये स्पेसिफिकेशन के साथ आपको ये Electric Auto Rickshaw लेना है, लेकिन आपके पास इतना बजट नहीं है, तो कंपनी यहाँ पे 10 से भी ज़्यादा फाइनेंसिंग ऑप्शन प्रोवाइड कर रही है, जिससे आप मंथली इजी ईएमआई के नीचे इस Electric Auto Rickshaw को खरीद सकते हो। कुछ डाउन पेमेंट देना होता है, उसके बाद आप मंथली पे करके इस Electric Auto Rickshaw को आपके बिजनेस के अंदर लगा ले सकते हैं। ये परफॉर्मेंस के अलावा कंपनी की तरफ से इस Electric Auto Rickshaw के अंदर कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जैसे कि इसके अंदर मेनली आईओटी कनेक्टिविटी मिल रही है, जिससे मोबाइल ऐप के जरिए ही इस Electric Auto Rickshaw की बैटरी परसेंटेज और फील्ड मैनेजमेंट और जियो फेंसिंग और जियो ट्रैकिंग, जीपीएस और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी सब कुछ मिल रहा है इसके अंदर। इसके अलावा रिमोट डायग्नोस्टिक भी कर सकते हैं, यानी आपके गाड़ी में ओवरऑल कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है तो वहाँ पे आपको पता चल जाता है, और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कंपनी की तरफ से 24 आवर्स रोड साइड असिस्टेंस भी मिल रहा है। तो कहीं पे भी आप आपकी गाड़ी में कुछ भी दिक्कत आती है तो आप कंपनी को फ़ोन कर लिए तो वहीं तक आके कंपनी पिकअप कर लेती है। हाँ, ये नहीं पता है कि क्या चार्जेबल है या फ्री है, इसको ध्यान में रखना। तो दोस्तों ये थे Greaves Electric Mobility की तरफ से आने वाली पहली electric cargo auto rickshaw Greaves Eltra के सभी स्पेसिफिकेशन। इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw का कंक्लूजन देखा जाए तो यहाँ पे काफी अच्छे फीचर्स तो यहाँ पे दिए हुए हैं, लेकिन एक कमी ये है कि इसके अंदर फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन नहीं दिया गया है। फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन इसलिए जरूरी था कि इसके अंदर जो चार्जिंग टाइम है वो पाँच से छः घंटे का है, क्योंकि बैटरी बड़ी है तो ऑब्वियसली यहाँ पे चार्जिंग टाइम ज़्यादा दिया गया है। तो यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन अगर दिए जाते हैं तो बहुत ही बेहतर होता। आपके शोरूम पे या डीलरशिप पे कहीं पे भी ये ऑप्शन मिल जाता तो एक दो घंटे के अंदर फुल चार्ज कर लेके अपने काम पे चले जाते, तो रात भर चार्जिंग पे लगाने की दिक्कत नहीं आती। तो दोस्तों आप बताइए ये Electric Auto Rickshaw का परफॉर्मेंस और प्राइस रेंज कैसा लगा आपको, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। इसके अलावा इस Electric Auto Rickshaw के साथ किसी और Electric Auto Rickshaw का कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो भी कमेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, और Electric Auto Rickshaw को लेकर अपडेटेड रहना चाहते हो और इसी तरह के Electric Auto Rickshaw के Videos देखना चाहते हो तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। तो मिलते हैं एक और Electric Auto Rickshaw के वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.